सोनिया के प्यार में पढ़ाई से हट गया था राजीव गांधी का ध्यान, सभी विषयों में हो गए थे फेल, जाने पूरी लव स्टोरी। वो साल 1965 का समय था, जब 21 साल के राजीव गांधी कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी के ट्रिनिटी कॉलेज में पढ़ने के लिए गए थे। इसी जगह इटली से एंटोनिया अल्बिना माइनो यानी सोनिया गांधी अंग्रेजी भाषा सीखने कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी के लेनॉक्स कुक स्कूल में पहुंची थीं। साल 1965 का समय था, जब 21 साल के राजीव गांधी कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी के ट्रिनिटी कॉलेज में पढ़ने के लिए गए थे। इसी जगह इटली से एंटोनिया अल्बिना माइनो यानी सोनिया गांधी अंग्रेजी भाषा सीखने कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी के लेनॉक्स कुक स्कूल में पहुंची थीं। राजीव और सोनिया के कैंपस बिल्कुल अलग थे और उनके आपस में मिलने का कोई सवाल ही नहीं उठता था, लेकिन फिर कुछ ऐसा हुआ जिसने इन दोनों को आखिरकार मिला ही दिया। रोज एक जैसा खाना खाकर बोर हो गई थी सोनिया। सोनिया को रोज वही खाना खाकर बोरियत हो रही थी। आलू, उबली पत्ता गोभी, ऑमलेट और ब्रेड के साथ टोमेटो सॉस खाकर वह परेशान हो चुकी थी, इसलिए उन्होंने फैसला किया कि वो यूनिवर्सिटी के रेस्टोरेंट में खाना खाएंगी। इसी रेस्टोरेंट में वह राजीव से मिली, जब क्रिस्टियन वान स्टेगालिट्स नाम का शख्स राजीव को लेकर वहां पहुंचा। क्रिस्टियन सोनिया का दोस्त था और उसी ने पहली बार राजीव को सोनिया से मिलवाया। राजीव ने सोनिया से हाथ मिलाना चाहा, लेकिन सोनिया शर्मा गईं। हालांकि बाद में सोनिया ने राजीव से हाथ मिला ही लिया। साल 1965 का समय था, जब 21 साल के राजीव गांधी कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी के ट्रिनिटी कॉलेज में पढ़ने के लिए गए थे। इसी जगह इटली से एंटोनिया अल्बिना माइनो यानी सोनिया गांधी अंग्रेजी भाषा सीखने कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी के लेनॉक्स कुक स्कूल में पहुंची थीं। राजीव और सोनिया के कैंपस बिल्कुल अलग थे और उनके आपस में मिलने का कोई सवाल ही नहीं उठता था, लेकिन फिर कुछ ऐसा हुआ जिसने इन दोनों को आखिरकार मिला ही दिया। रोज एक जैसा खाना खाकर बोर हो गई थी सोनिया। सोनिया को रोज वही खाना खाकर बोरियत हो रही थी। आलू, उबली पत्ता गोभी, ऑमलेट और ब्रेड के साथ टोमेटो सॉस खाकर वह परेशान हो चुकी थी, इसलिए उन्होंने फैसला किया कि वो यूनिवर्सिटी के रेस्टोरेंट में खाना खाएंगी। इसी रेस्टोरेंट में वह राजीव से मिली, जब क्रिस्टियन वान स्टेगालिट्स नाम का शख्स राजीव को लेकर वहां पहुंचा। क्रिस्टियन सोनिया का दोस्त था और उसी ने पहली बार राजीव को सोनिया से मिलवाया।
राजीव ने सोनिया से हाथ मिलाना चाहा लेकिन सोनिया शर्मा गईं। हालांकि बाद में सोनिया ने राजीव से हाथ मिला ही लिया। पहली मुलाकात में सोनिया से प्यार करने लगे थे राजीव। राजीव गांधी को सोनिया से पहली मीटिंग में ही प्यार हो गया था। वह रेस्टोरेंट में सोनिया को एकटक देखे जा रहे थे। लंच के बाद क्रिस्टियन ने राजीव से पूछा कि क्या तुम उसको पसंद कर रहे हो? राजीव ने हाँ में जवाब दिया। सोनिया गांधी की जीवनी द रेड साड़ी में इस बात का जिक्र मिलता है कि राजीव गांधी उसी दिन ये तय कर चुके थे कि सोनिया ही उनकी पत्नी होंगी। राजीव ने किया सोनिया को प्रपोज। राजीव गांधी सोनिया को क्रिस्टियन के लाउंज में लेकर गए थे। यहाँ उन्होंने साथ में डांस किया और काफ़ी वक्त साथ बिताया। रात के 11 बज चुके थे और बारिश का मौसम था। ऐसे में राजीव ने सोचा कि हम पैदल ही चलेंगे। इसी दौरान राजीव ने सोनिया को प्रपोज किया, जिसे उन्होंने मुस्कुराते हुए स्वीकार कर लिया। राजीव ने मां इंदिरा गांधी को लिखा पत्र। राजीव गांधी ने अपनी मां इंदिरा गांधी को जुलाई 1965 में सोनिया गांधी को लेकर पत्र लिखा, जिसमें उन्होंने अपनी मां से कहा कि आप हमेशा मुझसे मिलने वाली लड़कियों के बारे में पूछती थी, आज मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि मेरी एक खास लड़की से मुलाकात हुई है, मैं इससे शादी करना चाहूँगा। इस पत्र के जवाब में इंदिरा गांधी ने लिखा कि जिस पहली लड़की से आप मिलें, जरूरी नहीं कि वो आपके लिए बेहतर हो। जब मैं लंदन आऊंगी तो आपसे मिलूंगी। इसके बाद राजीव ने सोनिया को बताया कि उनकी मां उनसे मिलेंगी। इससे सोनिया काफ़ी डर भी गई थी। हालांकि डरी सहमी सोनिया जब इंदिरा से मिली तो थोड़ी ही देर में सहज हो गई, क्योंकि इंदिरा ने उनसे फ्रेंच में बात की, जिससे सोनिया काफ़ी कंफर्टेबल हो गई। सोनिया के पिता थे शादी के खिलाफ। दरअसल सोनिया के पिता ये नहीं चाहते थे कि उनकी शादी राजीव से हो। ऐसा इसलिए था क्योंकि राजीव भारत लौटने वाले थे और सोनिया के पिता का मानना था कि वहाँ का कल्चर अलग है। लेकिन सोनिया ने अपने माँ पिता के फैसले के खिलाफ जाकर राजीव गांधी से शादी करने का फैसला लिया था। सोनिया के प्यार में पढ़ाई से भटका ध्यान, सभी विषयों में हुए फेल। राजीव गांधी सोनिया के प्यार में पूरी तरह डूब चुके थे। उनका ट्रिनिटी कॉलेज की पढ़ाई से ध्यान हट गया था, जिसका असर ये हुआ कि वह सभी विषयों में फेल हो गए। हालांकि इसके बाद उन्होंने कैम्ब्रिज कॉलेज छोड़ दिया और वह इंपीरियल कॉलेज चले गए। यहाँ उन्होंने इंजीनियरिंग और मैकेनिक्स की पढ़ाई की। दोस्तों, ये कहानी आपको कैसी लगी एक प्यारा सा comment करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक शेयर comment भी ज़रूर करिएगा।
और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ दोस्तों हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। हमारा साथ देने के लिए आप सभी का दिल से आभार।